मैं भी मानता हूँ इस बात का निवाला दिखलेगा नेताओं का और दिवाली होगा किसानों का हम किसी का टीम नहीं है हम टीम है तो किसानों का पिछडों का अलपसंकिय का और दलितों का टीम है चुनाओं में पार्टियां जितना नहीं है हमारे सवबाग है मेरे साथ आये हुए मंत्री मंडल आमदार खासदार तलंगान राज के बालके जी ने हमारा बहुत ही अच्चे अंदाज में सागत किया और बहुत ही रम्मान नायक विटोबाजी के चरण में माता टेकने का हमें जो दर्शन दिलवाए उस चीज के लिए मैं उनके आवारी हूँ मैं धन्यवाद भी उनको देता हूँ महारास्टर राज के बियारेस किसान विबाग के अध्यक्ष सि मानिक रव कदम जी हमारे सीनियर नेता सि शंकरन दोंडगे जी आपके लोग प्रियन नेता आपके दिल जीतने वाला नवजवान ताकतवर नेता भगीरत बालके जी आवाज कम आई है ये भगीरत है आगे चलके पूरे चंद्रबाग का पानी मंगलवाड में लाने वाले है इनके नाम ही भगीरत है मंच पर उपस्तित नेता गन साभा में उपस्तित बायों बहनों और माओं मैं आप सभी को प्रणाम करता हूँ इन दिनों मैं ये एक प्रारतना सुबसे पहले आपसे करूँगा मेरे जो भी शब्द है आपके सामने आप सुनके यही मत बूल जाएए अपने गाउं जाके जरूर अपने मित्र और अपने फैमिली में चर्चा कीजिए अपने गाउं में चर्चा कीजिए इतना मेरे प्रारतना है इन दिनों एक बात मुझे बहुत सताता है मैं हर सबा में कहे रहा हूं महारा समय कि आज हमारे देश के लक्ष क्या है बारत का लक्ष क्या है देश का कोई लक्ष है या बिना लक्ष के हम गुमरा हो गए हम बटक रहे हैं अंदेरे के रास्तों में क्या हो रहा है इस देश में एक बार प्रति भारती को इस बारे में सोंचने की बहुत सक्त समय आ चुका है यह वक्त है उस समय का हाजादी का जंग एक वक्त था जिन कुर्बानियों के फल हमको मिला लेकिन आज एक और आजादी की जंग लड़ना चाहिए उस प्रकार का ही एक नया हुमेंग से एक नया सावेरे का दिशा में पूरे भारत को चलना चाहिए करांती के मार्क पर इसलिए के आजाद हुए हम भारत 75 साल गुजर गए 75 साल कोई कम समय नहीं होता है जैसा के साउथ कोरिया है जैपान है सिंगापूर है मलेशिया है हमारे से जियागरिफिकली कनेक्टेड है हिमालाई के उस पार में चीन है आज चीन का एक समय में चीन हमसे गरीब थे 1982 तक उसके आज आज का चैना कहां है और हम कहां है इस बात को हर किसी को सुंचना चाहिए चुनावा आते रहते हैं जाते रहते हैं कोई न कोई जीती जाता है कितने पाठियों को हमने सपोर्ट किया और महारास्त जैसे राज में मुझे एक पारड़ी बताईए जिनको औसर नहीं मिला अधिकार नहीं मिला कांग्रेस तो पूरे 50 साल राज किया उसके बाद में रास्टवादी को भी आपने मोका दिया शिव सेना को आपने मोका दिया भाजपा को भी आपने मोका दिया करना चाहते तो इन में से कोई एक तो करते उल्टा ये कह रहे हैं तिलंगाना के जैसे चोटे से राज में कम समय में नया नवेल राज में किसानों के भलाई के लिए सब कुछ किया जा सकता है मैं मराटी बोल नहीं सकता लेकिन समझ सकता हूं बालके जी ने अपने बातों में सारे बता दिये तेलंगाने में क्या-क्या स्कीम चलता है ये स्कीम चलंगाने में 5-6 साल से जब चल रहा है महारास्टा में क्यों नहीं महारास्टा तो बहुत बड़ा राज है स्थिर राज है धन्वान राज है यहां किस चीज की कमी है उल्टा यह कहा जा रहा है कि तिलंगाना का जोई भी मामला है वो बूल बुलेया है अगर महारास्टा वो कर दे तो महारास्टा सरकार का दिवाला निकलेगा हाँ जरूर निकलेगा दिवाला मैं भी मानता हूं इस बात का निवाला दिखलेगा नेताओं का और दिवाली होगा किसानों का बिल्कुल दिवाली होगा किसानों का राज का दिवाला नहीं निकाले हम कहां से ला रहे पैसे सुभी पूछने लगे हैं आज उल्टा पल्टा कोचन पूछने लोगों को गुमरा करने बालकेजी बता रहे थे तिलंगाना की पार्टी है बियारस तिलंगाना की पार्टी नहीं है बियारस बारत बदलने का बारत परिवर्तन का एक मिशन है यह राश्ची यह पार्टी है पर अजीब अजीब सवाल आते हैं अजीब अजीब बाते करते हैं हम जब पंडरी धर्शन के लिए जब वहां से निगले कितने लोग क्या-क्या कह रहे हैं आपके अक्बारों में देखा टीवियों में भी सुना हाँ आज ज़रूर धर्शन करें लेकिन राजनीची ना करें हम आके दर्शन कर रहे हैं पंडरीपुर मेरे फिचे कई पत्रकार पड़ेते मैंने वहां मुझ नहीं कोला, कुछ कहा भी नहीं उनको, वो नाराज भी हो गए मुझसे, लेकिन मैंने वो हुन्यस तली है, क्षेत्र है, तब वहां मैंने कुछ राजनी ते नहीं कहा, लेकिन यहाँ जरूर कहूंगा. मेरा एक बात है, मुझसे समझ मनी आता है, अभी अभी हम शुरू हुए महारास्ट में, इतना आक्रोष क्यों है इतने सारे पार्टियों में, इतनी गबरहाट क्यों है, हडबड़ी क्यों है, इतना आक्रोष, इतने छोटी पार्टि के लिए, तीन, चार, चार मैने ही हो गया कांग्रेस का एक वक्त हुए है, कांग्रेस ने हमको बीजेपी का बीटीम करार दिया, बीजेपी ने हमको कांग्रेस का ये टीम का करार दिया, ये पता नहीं ये टीम कहां से आते हैं, हम किसी का टीम नहीं है, हम टीम है तो किसानों का, पिछडों का, अलप संक्या का और दलि पहली बार हिंदुस्तान में कहीं कहीं लोग कहीं कहीं नारे दिये सिर्फ बियारे सी एकला होता एकी पार्टी है जिन्होंने दिल पाड़ के कह दिया के अबकी बार किसान सरकार पहले कोई पार्टी ने इस बात नहीं कहा क्यों नहीं कहा भाई साथ प्रत्चत लोग तो केती किसानी से जुड़े होए हैं किसान को और कामगार को जोड़ दो तो साथ प्रत्चत से ज़्यादा होगे अब इन लोगों को डर लगा है बैसोग साथ साथ मालूम हो रहा है किसान जुड़ रहें B.R.S. के साथ तो इसलिए उल्टा सीरे बात करने लगते हैं बड़ा अजीव अजीव कामेंट्स करते हैं मैं आपको साब बताना चाहता हूँ ये मत्यलंगाना या महाराष्टा तक के लिए सीमित पार्टी नहीं है आज के बारत के जितने भी समधान, जिसने भी प्रश्ण है इतने भी समधाएं हैं, उसका एकी समधान है के बारत का परिवर्तन परिवर्तित बारत ही अमारे सारे समधाओं का समधान है हाँ परिवर्तन चाहिए इसलिए मैं दो-चार शब्द बताता हूँ आपको बारत में 41 करोड एकर्ड कृषी योग ये भूमी है हिंदोस्तान में जिस प्रकार से पानी की उपलब्दी है हमारे पास बरसात होती है इंडिया में एक लाग चालीस हजार टी-म सी की आदा तो उसमें बास्विकरन होता है लेकिन आदा पानी हमें प्राप्त होता है हमारे शुद्द नदियों में बहते हुई यहने कि बारत के हर एकड में अगर सरकार में दम हो केंद्रिया राज के सरकारों का नीती सही हो तो हर एकड में हिंदुस्तान के भरपूर पानी दिया जा सकता है अभी आते हैं रस्ते में बालकेजी मुझसे कह रहे थे मंगलवार के लाके में 25-25 गाओं में पानी आने है जो लाया जा सकता है नेकिन नहीं कर रहे हैं के सरकार में इच्छा शिक्ती नहीं है क्या बात है पानी जरूरत से ज़्यादा है 41 करोड एकर जो कृशियों के भूमी है बारत में हर एकड को दिया जा सकता है और पीने के लिए भरपूर पानी दिया जा सकता है मैं आउरंगाबाद गया तो वहां बोल रहे चमबाजी नगर उनका नाम बदल दिया ठीक है वहां गये तो कह रहे आट दिन में एक बार पानी आता है शोलापूर में भी चार-पांच दिन के बात पानी आता है अकोला वाले मेरे दोस्ते प्रकाश पोहरे वो कह रहे तो है अकोला में दस दिन में एक बार पानी आता है आजकल मुंबै और पुने में पानी की सपले में कटवती आ रही है क्या बात है पानी नहीं है देश में यह क्या हो रहा है इसलिए मैं कहता हूँ साफ कहता हूँ बारत के जल नीती जो राश्टी जल नीती है उसको पूरा का पूरा उठा के बंगाल के काड़ी में फेक देना चाहिए और नया पालसी बनना चाहिए यही बारत का परिवर्तन है पक्का चाहिए ये बात देश में हमारे पास नहीं है पानी तो अलग बात है पानी की उपलब्द है पानी को रखते हुए है मुझसे क्यों वंचित है और क्यों वंचित हो जाए अब तक नेताओं ने गुमरा कर दिया जिनको जो कहना कहे दिया ना पीने का पानी आता है, ना शिंचन के लिए पानी आता है włZ, दूसरी चीजह बिजली, बिजली की क्या कमी है, बिजली बनाने के लिए 3, 4 किसम का बिजली होता है, लेकिन कई चीजों को लेके विवाद भी है, जैसे अटमिक पवर है, चरणोभील में रूस में जो इस्प पर आजाए तो तभी नहीं आता है विंड पवर है जो हवा से आने वाली पवर हवा चली तो आई नहीं आई है अगा है है डोलिटकल पवर है वो सिर्फ बारिश में जब नदियां बहने लगते हैं प्राजेक्ट बर जाते हैं तभी कुछ मात्र में मिलता है लेकिन ये की में अब तक पाया गया रिजर्व्स कोईला रिजर्व्स हिंदुस्तान में तीन सव एक्सट बिलियन टन का कोईला का उपलब दिया है मैं यहीं बात आपसे विनम्र पूरक प्रार्तना करता हूं मेरे बात को जरूर चर्चा में ले आया है गाउं में कि जरूरत से ज़्या पढ़ोगे आप चौंग जाओगे यह अपके केंद्र सरकार पीचे का केंद्र सरकार राज्यों के सरकार जो गुम्रा कर रहे है जो निजी करन कर रहे हो सरा सर गलत है इसलिए मेरे प्रपोसल है बारत परिवर्तन का ये भी एक हिस्सा है पूरे राश्टिये उर्जा पालि पूरे भारत के चोटे चोटे गाउं से लेकर बड़े बड़े शेहरों तक चोटे चोटे उज्योग से लेकर बड़े उज्योगों तक और पूरे जगा बिजली परियाप्त देने के लिए देड़ सव साल तक के लिए यह परियाप्त है कोईला यह मेरे आंकड़े नहीं है यह मेरी कलपना नहीं है यह केंद्र सरकार के आंकड़े है कोईला मंत्राले के आंकड़े है इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ यस बात को आप अपने गाउं में चर्चा कीजिए क्यों हमको गुम्रा किया जा रहा है बिजली दे सकते हुए बिजली बना सकते हुए क्यों निजी करन कर दे रहे बिजली कमपनिस को और हमारे देश में इतना भरपूर कोईला है जो डेड़ सव साल तक के लिए परियापत है उसके बावजूद क्यों कोईला आज चेलिए ऐसा मंगाया इस बात को हमको समझना चाहिए ये रूट मुद्धे है इसलिए मैं आपसे प्रार्तना करता हूँ किसान भाईयों हम जब तक एकत्रित ना हो हमारा समश्य का कोई समधान नहीं निकलेगा बड़ा दुक होता है इतने धनवान महारास्टरा राज में किसान का आत्मा लेकी हमारा अगर हम प्ठ्धियां ले ले सारे किसान चुनाओं के समय इकटे रहे किसानों को पाटी को कड़ा करे तब जाकि हमारा बिलकुल समश्य सूलग सकता है इसमें मुघे कोई शेक नहीं तेलंगान राज में वहां लोगों ने तेलंगान राज भी प्राप्त किया इकटे होके लड़के उसके बाद में किसान सरकार बनाया बाल के जिने सर बता दिया हमा क्या क्या दिया जाता है 24 गंटा हाई क्वालिटी वाला पावर फ्री में दिया जाता है इस प्रकार का फ्री में दिया जा सकता है के आप 50 हार्सपवर भी यूज़ करो किसान कोई पूचने वाला नहीं है उनको 10 नहीं 15 मोटर भी लगाओ उसमें भी कोई पूचता नहीं है किसान को जब फ्री बिजली देते हैं फ्री दे देते हैं दिल से दे देते हैं चुनाव के लिए वोटों के लिए नहीं देते, वोटों के समय में नहीं दिया हमने, ऐसे ही 10,000 रुपे हरेकर को उनके निवेश के लिए दे देते हैं, जो लागोडिया आप कहते हो, उस प्रकार का, किसान का किसी भी प्रकार का मुच्ची हो, एक्सिडेंटल नहीं, किसी प बीमा कर दिया है, पुरा बीमा का प्रीमियम सरकार ही बरता है, पांच लाग रुपे उनका क्रिया करम से पहले उनके गर में पहुंच जाता है, किसान का पैदावरी जो है, दान हुगाते हैं तिलंगाना में ज्यादा, हर एक दाना पूरा का पूरा सरकार ही करिदता है, व गुमना पड़ता है, मैं जानता हूँ महारास्ता में कैसा कैसा दिया जाता है, यह मैं जिस एरिया में खड़ा हूँ, यह पूरा गन्ना का एरिया है, गन्ना के दाम के लिए हर साल क्यों किसानों को लड़ना पड़ता है, क्या कमी है, क्या दम नहीं है सरकार में इतना भी, ए प्याज जुगता है, उसका दाम नहीं मिलता, प्याज के दाम के लिए हमारे किसान भाई नाशिक्षे मुंबई तक पधियात्रा करते हैं हजारों के संक्या में, उनके पायर से कुन भी निकलता है, तब ही सरकार को कही हिसास नहीं, गन्य के दाम क्यों नहीं देते, कहीं भी गन्य के पैसे कैसे देते, तीन मेने में, चार मेने में, पांच मेने में देते हैं, एक बार नहीं आता है, ये क्यों, इससे कि हम नहीं निकल सकते, इस कर्ष्ट से, इस मुश्किल से हम नहीं निकल सकते, बराबर निकल सकते हैं, हम अगर एक जुट हो जाओ, किसान का सरकार जाए तो उनके सर पर बैठके दिला देगा सब कुछ मिल जाएगा इसमें कोई चमतकार नहीं है इसलिए मेरे प्रार्तना है आप सुब लोगों से किसान जब तक इकत्रित ना हो कुछ नहीं बदलने वाला है पार्टी बदलते रहेंगे अब समझे आप करनाटरक में हाल में चुना हुआ वहाँ भारती है जनता पार्टी आप गया कांग्रेस सरकार आ गया क्या कुछ बदलने वाला है वहाँ पर कुछ नहीं बदलेगा वही पालसी चलते रहेंगे वही पुराने ही खताय सुनने पड़ेंगे इसलिए मेरे प्रार्तना है चुनाओं में पार्टिया जीतना नहीं है जबसे हमारे बारत में चुनाओं में जनता जीतने का रवया शुरू होगा तब से बारत बदलेगा जनता को जीतना चाहिए जनता को अफेक्शा जीतना चाहिए चुनाओं के दूसरे दिन से ही उनके तहत काम होना चाहिए ये वरी इंपर्टन्ट चीज़ है ये समदने की बात है इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ किसान जीएगा तो कौन मरेगा किसान अगर जिन्दा है सुप के ताली में काना आता है किसान अगर खथम है तो सुप के तालीयां सूख जाएंगे कौन जी सकता है उसके इलावा भी लोग कलियान कार करेक्रों हमारे पास है वो सो किये जा सकते हैं वह गरीब शादी करता है एक लाग रूपय देते हैं हम लोग विद्यार्ती बाहर जाना चाहते हैं 20 लाग रूप़े का स्कालर्शिप देते हैं हम लोग जो बाहर देशों में पढ़ने के लिए ऐसे कहीं कलियान कारी होजना है जो दिवियांग लोग है देश में कोई राज नहीं देता सिर्फ तेलंगाना एक ही राज है तीन हजार के उपर देता था तेलंगाना दशाब्दी उत्सों में मैंने बास यजप किया उनको 4000 मिलेगा पर मैने यहां पे पैंशन क्या मिलता है मेरे क्यासUNG से कोई 600 रूपे मिलता है तेलंगाना में हम 2000 रूपे पेंशन देते हैं महारास्टा वास्यों को जो पेंशनदार है इनको कुलकर कहता हूँ महारास्टा में बिया रइस का सरकार लाओ पूरे किसान के काम भी हो जाएंगे और welfare measures भी, आपको pension 2000 मिलेगा, बाजपता मिलेगा, किसी का जिवाला नहीं निकलेगा, बिल्कुल बाजपता अराम से दे सकते हैं, यह सारे चीज हो जाएंगे, सारे चीज संभव है, जबके हम हिकत्रित हो, दलित वर्ग हमारे देश का ए गोरे लोगों ने बहुत सताय था बहुत रुलाया था बहुत उनको वंचित किया था लेकिन अमरीका समाज में जागूरती आने के बाद एक बलाक मतलब याने काले जाती के रहने वाले बराक उबामा को देश के अध्यक्षी बना देके उनका अपने पाप को दोया है ये भी के चेहरे पर दाग रहके बन जाएगा इसको भी मिटा देना कोई दूसरा देश वाला नहीं करेगा यह हमारा ही करता भी बनता है हमारा ही दाइती बनता है यहां के पार्टियां पूरे प्रस्तापित है इनको क्या डर है समझ में नहीं आता क्यों ऐसा करते हैं समझ में नह आता क्यों हैं फुल्टा सुल्टा बात करने लगते हमारा जो एजंडा है उसे जंडा पर बात करो पेंदा डिसकस करो कि देवेंद्र फटनवी जी जो बूतपुर मुक्य मंत्रिक अपके मुक्य मंत्री है नांदेर में पहली बार जब मैं आया था तो उन्होंने कहा था केश्चीर जी आपका हिए क्या तो काम्तेलंगान में मैंने कहा बाईया मैं बारत के नागरिक हूँ कहीं भी जाकर काम कर सकता हूँ मैं यहां किसान के उद्धार के लिए आया हूँ, अगर मुझे नहीं चाहते हो तेलंगाना एजन्डा मक्की का मक्की शेंबल तक का इंप्लिमेंट करो, मेरा काम कतम मैं मज्जपेश चले जाओंगा महाराष्टर नहीं आओंगा उसका जवाब नहीं है उनसे उसका जवाब आता ही नहीं है उनको कहना चाहिए कि बिल्कुल हम आमल करेंगे, नहीं करते केंद्र सरकार एक 6,000 रुपे देते वो भी कम लोगों को, कम किसानों को हमारे पास कोई ऐसा अभेद नहीं है पूरे किसान जितने भी है 70,000,000 किसानों को हम रहीतु बंदु जो स्कीम है 10,000 देने वाला, छोटा बड़ा सुप किसानों में देते हैं, कोई बेद बाव नहीं है उसमें, इसी प्रकार का यहां भी आना चाहिए, लेकिन जैसा बियारेस ने प्रवेश किया महारास्त में फिर 6,000 का इलान हुआ, वो किसको देंगे, जो किसान सम्मान और हर्दाना उनका करिटे हैं, करिटे भी कैसा, सीधे उनके बैंक में जाता है आप लोग प्रसंद हो जाएंगे मेरे बात सुनकर, तलंगाना में मैंने देखा है, मुक्यमंत्री बनने के बाद 2 साल, किसानों का जो ज़स्च है, मुश्किल है, मैंने देखा है उसके बाद में पूरी तलाटी विवस्ता आपने बरकास कर दिया है तलंगाना में तलाटियों का जो काम है आप जानते हैं हमारे भूमी उनके नाम पे लिग दे इनका भूमी उनके नाम पे लिग दे पूरा तलाटी विवस्ता ही बरकास कर दिया कानून बनाके उनके पेड़ में नहीं मारा आपने दूसरे डिपार्टमेंट में उनको नौकर दिया और तलाटी विवस्ता निकालके धरनी बोलके पोर्टल लाके सारे जमीन का रिकार्ड हमने डिजिटलाइज कर दिया, उसके लिए उस माध्यम से ये सुविधा होता है किसानों को, दान करीते हैं, किसी के पास पिरने की जूरत नहीं है, सीधे किसान के बैंक अकॉट में जाता है, जो पांच अजार हर फसल के लिए हम निवेश के लिए देते हैं, वो भी सीधा ना दर कांट में बैंक में चले जाता है, ये संभव बात है, ये बात जब तेलंगाना में हो रहा है, महरास्टा सरकार क्यों नहीं कर सकता, ये ही मेरे कोच्चन है, ये मेरे सवाल है, शिर्फ महरास्टा ही नहीं, मज्यप्रदेश में क्यों नहीं, उत्तर प्रदेश में क्यों नह पूरे अणिया भारत में क्यों नहीं, इस घु memo होते हुए भी, एक राजी में इंदुस्टान के किस्ता में हो रहा है, भाकी भारत में क्यो नहीं, इसी लिए मैं तमाम लोगों से, सुभी लोगों से मैं प्रार्तना करूँगा, ये फूरे भारत के किसानों के जंग है उनके प्रतनिदी है बियारेस पार्टी सिर्फ महारास्टा या तिलंगाना किसी एक राज का नहीं है और आगरी में मैं एक बात आपको जरूर बताओंगा बालके जी ने कुछ बात रखा उनने पिताजी थे उनके बड़े अच्छे आदमी थे बले आदमी थे तीन तीन बार आपने आपके प्यार दिया उनको जिताया उनकी मुर्च्चु हो गए बगवान ने हमरे साथ नहीं रखा उनको उनको मैं आश्वासन देता हूँ बिलकुल मैं उनसे बड़ा हूँ उनको पूरा आश्रवाद मेरा उनके साथ होगा बालके जी के साथ आज हम पूरे तिलंगा न राज को लाके यहां विटोबा जी के दर्शन करवाए घर बुलाए और खाना भी काएंगे हम लोग जाके आप लोग भी काएंगे हम लोग भी काएंगे इतना हमारे साथ जो कड़े है पच्चिम महरास्टर के जो दर्वाजा कोले है बालके दादा उनके पूरा हमारे साथ होगा हमारे आश्रवाद उन पे होगा हम पूर्न तरिके से उनके साथ होगे आप सोगुलोग पर साथ दीजिए, युवा नौजवान, क्या चाहिए, नौजवान लीडर है, नौजवान नेता है, उनके काफी बविश है, ये MLA चुने जाते हैं, तो MLA नही रही कि माया अश्वासन देता हूँ, इनको मंत्री पर भी मिल सकता है, काफी उंचे भी जा सक है, उनकी तरक्की यहने, पंडरपूर मंगलवार की, कानिस्टेंसी की तरक्की है, सोलापूर जिले की तरक्की है, महारासर राज की तरक्की है, बालके जी का विक्तिकत तरक्की नहीं है, उनको भगवान ने जो दिया दिया है, उनको कोई काने की कमी नहीं है, लेकिन पू किसान इकत्रित हो के आप चल पड़े तो हर चीज संभव है कोई असंभव नहीं है कोई नहीं होने वाला कार नहीं है ये एक बात मैं हम तुमें कहूंगा हम जब पल के अपेक्षा करते हैं पल का ही पोदा लगाना चाहिए कई महान संतों ने कहे दिया है कि बोया पेड पोदा लगा के फल का अपेक्षा करें हमको नहीं मिलेगा गाई से दूद लेना है तो गाई को गांस दीजिए घदों को गांस दे दो और गाई को दूद पूचो कहां से मिलेगा हमको हमारे वोट में वो ताकत है वो दम है हम बटे नहीं गए तो बिलकुल हमारा काम बन ज जरम दिया, किसान के घर से ही मैं पैदाइश हूँ, किसान होने का मैं फकर करता हूँ, बिल्कुल फकर करता हूँ, मुझे फकर है किसान होने के लिए, इसलिए मैं कुद किसान में हूँ, इसलिए मैं किसान का दुख दर्थ समझ सकता हूँ, लोग बोलते हैं, मरत वाड़ा के विदर्ब के लोग बोलते पच्चिम महारास्ट ने ठीक है मैंने कहा भईये पच्चिम महारास्ट में क्या मुफत में बिजिली मिलता है मिलता है 24 गंटा मिलता है एक गंटा भी नहीं मिलता है लागोडी मिलता है नहीं मिलता ना मुझे सुनने नहीं दे रहे नहीं मिलता तलाती रहे कि बरकास करें बरकास करना चाहिए जो बरकास करना चाहिए हाथ उटाएए एक बार कैमेरा वाले उधर देखो जनता क्या चाहिए वह बता दो परे दुनिया को अज़िए पर दिजिटल इंडिया डिजिटल इंडिया सही है महाराश्य के किसानों के लिए ये सुविदा क्यों नहीं लायागा है किजिए बिल्कुल किजिए क्यों नहीं कर सकते जब तेलंगा ना कर सकता तो आप भी कीजिए इंतलाटियों के लूट मार से बचा लिजिए किसानों को ये करने वाले बात नहीं करते उल्टा सुल्टा बोलने लगते हैं जो करने वाले लेकिन जन्ता क्या चाहता है अब आपने हाथ उठा के बता दिया तो भी समझ में आ गया है कहीं कहीं बाते हैं मेकिन इंडिया बुले देश के प्रदानमंत्री साहिब मेकिन इंडिया है तो हर शहर में क्यों चेहना बजार लगता है बारत बजार कहां बाग गया है क्यों चेहना बजारी दिखता है हर शहर में बच्चे उड़ाने के पतंगों के मांजा दीपावली के दिये दीपावली के पठाके बोली के रंग ये सारे चेहना से आते क्या बारत में इतना भी सलयत नहीं कि ये चीज़ियां बन सके आप सुचिए इन बातों का आपके गाउं जाने के बाद सुचिए कि बारत बदलना है नहीं बदलना है जरूर बारत का परिवर्तन ही आज के बारत के समश्याओं का समधान है कोई दूसरा नहीं समधान है पूरे नीतियां बदलना चाहिए, पालिशियां बदलना चाहिए, पारदर्शता होना चाहिए, लोगों के सामने रखना चाहिए, मैंने डट करके पूछा मुझे कोई डर नहीं है, हाँ तलाटी लोग जरूर हमारे किलाब बोट डालेंगे, कोई बात नहीं है, लेकिन जब चाहता है हम कुल के कहते हैं कि तलाटी चाहिए कि नहीं चाहिए महारास्त के हर प्रांत में मैं पूछ रहा हूं विदर्ब में में अमरेट वारा में नाशिक में हर जगा मैं पूछ रहा हूं हर जगा की पुकार जनता का पुकार यही है कि तलाटी निकाल दो जैसा तिलंगा उसका कोई नहीं बदल सकता बदलने का अधिकार किसान को ही हमने दिया है किसान का अंगूटा याने के बायोमेट्रिक लगके ही किसान का जमीन का वोनर्शिप बदलता है तलंगान राजी में उसका कोई तलाटी नहीं बदल सकता कोई revenue inspector नहीं बदल सकता तैसिलदार नहीं बदल सकता divisional officer नहीं बदल सकता collector भी नहीं बदल सकता revenue secretary भी नहीं बदलता revenue mantra भी नहीं बदलता chief secretary भी नहीं बदल सकता chief minister भी नहीं बदल सकता सिर्फ किसान की जो भूमी है उनका जो अधिकार है उनका जो पटता है उसको बदलना है तो किसान की बायो मेट्रिक से ही बदलता है ये भी आप अपने गाउं में चर्चा कीजिए जब तिलंगाना में ये सुविदा है उपलब्द किसानों के लिए महारास्ट में क्यों नहीं जो नेता लोग हमको हमारे उपर ये कर रहे है टीका टिपनी कर रहे है उनसे पूछिए बया केसियार ने कहके गयर आप क्यों नहीं कर रहे है ये बात हमेरे लिए क्यों नहीं ला रहे है तिलंगाना का महारास्टा का बाडर है एक हजार किलोमेटर आप कहीं भी जाके पूछ सकते हैं किसी भी गाउं में यहां से तिर्फ चार-पांशो किलिम्टर में तलंगाना पड़ता है बाल केजी से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ हर तैसील से एक बस या दो बस एक बस में महिला, एक बस में पूर्श आ जाए बिलकुल आखा वहां के पूरा एक दो दिन गुमें हम आपका सत्कार करेंगे, हम आपके वहां के मंदिर का धर्शन करवाएंगे उस सवबाग्य में दे दीजीए हम आपके विलकुल लोगों को लाईए एक हफता दस दिन में पूरे दिका के हम बता देते हैं क्या-क्या काईसा होता है, रिजिस्टेशन काईसा होता है तेलंगान में रिजिस्टेशन करने जाओ दस मिनिट में हो जाता है फिर पट्टा के लिए समय नहीं है उसके बाद पांच मिनिट में पट्टा भी हो जाता है वहीं के वहीं पास्ट बुक दे देते हैं आपके पास जो साथ बारा है इतना सा कागज देते हैं हमारे पास कागज नहीं देते हैं हर किसान के पास जैसा पासपोर्ट होता है उससे भी सुन्दर सा पास्ट बुक है उनके पास और उनका कभी वो बेजते हैं, करीते हैं, तो पूरा उसी समय वेबसेट में दिख जाता है, किसी ने यहां करीदा, उनका बेटा अमेरिका में है, माँ देख सकता है, अमेरिका में भी, दुनिया के किसी कोने में है, काली वेबसेट कोल दिख जाएगा, हमारे पिता ने दोयक बातें करो केसियार को कुछ का हो ये टीम का हो बी टीम का हो मैं साब बता देता हूं पूरे महारास्टर वाश्यों को भारत वाश्यों को बी आरेस किसी का टीम नहीं है हम अपने आप में पार्टी है हम किसानों का टीम है हम दलितों का टीम है पिछडों का सीम है और अलपसंक के लोगों का टीम है पुरा बलाई करने वाला पार्टी है यह किसी का B team ये team बनने का आमारा कोई जुरूरत नहीं है पचाइस करोड आपाधी जब किसानें अगर किसान वीरेस के साथ है, तो हमारे साथ चीम आजाते हैं, किसान अमारे साथ है, अब बताये किसान अमारे साथ है, जंग लडेंगे, अब की बार, दल हो गए, आप लोग खाना तयार है, जोर से बोई है, अब की बार अब की बार